खुआ नमस्कार वहां दोस्तों मेरा नाम है जागर शर्मा और आज हम करने वाले हैं गैलक्सी जेवन मैक्स का रीविव तो पहले मैंने इसके अन्बोकसिंग नहीं करी क्योंकि मैंने पहले ही काफी ज्याते ज्याते लिएसी उन्बोकसिंग कर चुका हूँ और उन सब के लगभग एक जीसी ही चीज़ी निकलती है ते इस पेसिफिकली आप जेवन प्रोग की अ यहां तक की नए J7 Pro तक में नी आई और उसके अंदर भी 5.5 इंच की डिस्पले है जेशन प्रो के अंदर और इसके अंदर M.O.LED डिस्पले नहीं है इसके अंदर IPS LCD पैनल है M.O.LED सैमसंग फोन में आती है पर पता नहीं क्यों इसमें सैमसंग ने नहीं थी मुझे M.O.LED बहुत पसंद है वह बहुत अच्छी होती है और IPS LCD से बहुत अच्छी होती है M.O.LED प्लिस इस रिव्यू को बाइस तरीके से मत समझना मैं आराम मैं वाकई में M.O.LED को बहुत पसंद करता हूं और जो की उसने नहीं दिया इस वाले फोन क के अंदर फिर भी डिस्पले काफी अच्छी है अच्छेगा से व्यूइंगल दे देती है ब्राइट कलर से और कॉंट्रेस्ट है डिस्पले का 386 पिक्सल पर इंच है मतलग काफी ज्यादा मक्स मस्त पिक्सल है इसके अंदर मुझे सही लगी ठीक है फिर आगे बढ़ते है और इसका जो स्क्रीन टू बाडी रेशियो है वह ऐसेवेंटी तू पंफ्य पर संट जो कि मेरे बोर्ड रिजल्ट से भी ज्यादा है लेकिन फिर भी स्क्रीन जो है वह बैजल लेस नहीं है बैजल है किनारों पर बडद इतने जादा भी नहीं है 2.5D कर्व डिस्पले है जो कि classy look देती है और बहुत लोग confused जाते है classy और classic में तो classic का मतलब होता है class वाली और classic का मतलब होता है पुराने जमाने वाली तो पार्ट शाला खतम अब वापस review पर आते हैं हाँ तो gorilla glass नहीं है review के अंदर इस phone के अंदर review के अंदर बोल रहा हूं और जो कि टूटेगा हर महीने और हर महीने खर्चा आएगा मेरा temperatureless हर महीने टूट जाता है phone पर पूरा metal है मतलब कि metal universe design है उपर से नीचे तक बिल्कुल seal pack मतलब इसमें बैटरी नहीं निकलेगी बिल्कुल भी battery non-neemolable है SD card जो है और SIM card की trace अलग से दे रखी है और जो charging है charging वर्जिंग के लिए जो ports होते हैं वो तो हैं ही अच्छा अगर इसकी SIM की बात करें तो Redmi की तरह Samsung ने पैसे नहीं बचाया आप चाहो जो दो SIM के साथ SD card लगा सकते हो एक ही वक्त पे कोई टेंशन वाली बात नहीं है तो फोन वैसे तो कुछ खास नहीं दिखता लेकिन हर Samsung की तरह हर Samsung के फोन की तरह वही speaker है उसके नीचे वही का लोगो आजू-बाजू में फ्रेंट फ्लैश है और डा चाहिने प्राइब यह श्रणी श्रणी में इस रख अधा स्विट आज अगे की तरह वरक्तव तरह अगे कि तरह वरना जिसने प्राइस जड़ा यहा यह दो फोन से बेंशन चले नीचे की तरफ चलते हैं तो फिंगर प्रेंचे वालों नहीं बटन है पींगर्प् नहीं आती है USB 2 आली आती है मतलब Micro USB 2.0 आता है इसके अंदर मतलब पुरानी वाली USB Type-C से जो कि slow charge करती है और slow data transfer होता है क्यों दी मुझे संज्वानी आई और 3.5 mm jack आता है वह छोटी सी लाइट होती ने जो बड़ी क्यूट सी जो फोन के बूथे पर होती है जो हल्की सी चमकती है प्यार इससे तरीके से जब भी नोटिफिकेशन आता है हम वही वाली लाइट उससे ये बना दिया सैमसंग ने मतलब क्यों जे सेवन टू का experimental feature ने यहां तक अपने साक्षा को दर्शन दे दिया जिसकी हद नहीं आपके कैमरे के सामने मतलब घहरा हुआ है मतलब इतना भद्दा लगता ना फोन पिछवाड ऐसे जिसकी हद नहीं और किसी किसी को बात अच्छा लगीगा जो सैमसंग फैनवाइज है लेकि मेरे लिए तो बहुत बखवास है वाकई म अब सच बोल रहा हूँ यह रीवियू कम रोस्त ज्यादा लग रहा है ऐसा लग रहा है कि मैंने मतलब इस रीवियू को मनाए गलती कर दे और सैमसंग की गलतियां वो सुधार रहा हूँ अच्छे कासे फोन को यार भद्दा बनाने में कोई कसा नहीं चोड़ी मुझे तो इसमें पसंद नहीं आया मतलब कम से कम फिनिशिंग तो दे देते यार थोड़ा सही कर देते कोई इन्विशन नाम की चीजी नहीं है मतलब इतनी मतलब इतनी ज़्यादा बड़ी लाइट लगा यह चोड़ी से राइट के जगा तीन हजार थीन सु मेंस की बैटरी दिए ख बैटरी की बात करी रहें तो करी ही लेते हैं अच्छी तरीके से 3300 एमेच की बैटरी आती है जोगी नॉन रिमुवल है बिलकु स्टैंडर कोई फास्ट चार्जिंग नहीं है फिर भी सही चल जाती है एका दिन चल जाती है ठीक है लेकिन उसका फंडा भी है भाई साब उस आसी दुश्मनी नहीं है लेकिन वह पावरफुल नहीं होता यार और नहीं उनका एक्सडिय सपोर्ट होता है मतलब कोई डेवलप्मेंट नहीं होता कोई रॉम नहीं आती घीक्स विल गेट मी ऑफ विसली बात है मीडिया टेक एम्टी 6757 हीलियो पी 20 प्रोसेसर जो की क्ल कोई बात नहीं है ठीक है इसे भी अगर पचाल लें आकर अपन तो भी फोन ले सकते हैं नॉर्मल यूस के लिए वैसे इतना लैक भी नहीं होता और सारे के सारे काम सही हो जाते है हलाई की गरम हो जाता है है वी टास्क पर फिर भी ठीक ही है यूनो ठीक ठाक अब मेरी अपर्चर सेल्फी के लिए और पीछे वाले का एफ 1.7 अपर्चर भावी के लिए तो अच्छा कासा कलर रिप्रोडक्शन हो जाता है ब्राइटनेस और वाइबरेंट पिच्छर दे लेता है वही सोशल कैमरा एप है जो जैसे प्रो में भी दिया था और डायरेट वाट्स तो जैसेवेन प्रो की तरह आपको सैमसंग पे का बड़ा वाला वर्जन नहीं मिलता सैमसंग पे मिनी मिलेगी और फुल वर्जन आप कहीं से निकाल भीने से तरह कि नहीं है जलो भागे बढ़ते हैं और रिव्यू खतम तो मैं यही बताना चाहूंगा कि लेना है या नही तो मेरी मानो तो मतलो अच्छे खासे फोन आ जाते हैं इस रेंज के अंदर जैसे मैं प्रू ले लो अगर बहुत ज़्यादा सही लग रहा है आपको रेड्मी नोट 4 में मुझे अच्छा लगता है और मोटो जी 5 प्लस ले लो और अगर सैमसंग ही लेना है तो जैसे मैं प यही कहना चाहूँगा कि सस्क्राइब करो लाइक करो शेयर कर अपने दोस्तों यारों को जो भी सैमसंग ए लेने वाला है उसको शेयर कर दो कायद ताकि वह ऐसी गलती ना कर बैठ जाए और ओप यू लाइक इस वीडियो गाइस इसे मिस्ट्रकर साइनिंग ओफ जेहिंद हुआ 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 है कर दो मैं क्या हुआ है थर्पोदरी की ही फट्यूरी यू